तो हेलो साथियों नमस्कार स्वागत है आपका अपने चैनल सक्सेज जंक्सन एक कदम सफलता की ओर में मेरा नाम है अतुल सुकला और मैं लेकर के आ गया हूँ आपके लिए MP पुलिस कॉंस्टेबल 2030 MPSI SSC GD और अन्य सभी भरती परिक्षाओं की दिश्टी से क्योंकि पिरुस कार से 2-3 प्रष्ट पूछे जा रहे है कर्यंट अफेर का ये टॉटिक है आगए योटोपिक जिद्सट अर बढ़ेगा क्योंकि अग्चे और पूछे जाने की संभावना है अगली किसी सिстиट में आपका एक्ञाम है तो आपसे निविदर्धान है कि आप अपने प्रश्णों को अपने नाम के साथ में 7052547003 इस नंबर पर वाट्साप जरूर कीज़ेगा जितने भी प्रश्णा आपको याद रहते हैं एक्जाम सेंटर से निकलने के बाद में आप इस नंबर पर एक से डेड़ घंटे के अंदर भेज सकते हैं तो चलिए बिना सम जा रही है MP Police की वो सारी जानकारी हम आपको देने वाले हैं ठीक है तो चलिए शुरुआत करते हैं 2021, 2022 और 2023 यहीं से आपके Awards के पुरुषकार पूछे जा रहे हैं पहला Award है नेता जी Award 2022 किसे दिया गया है तो सिंजो आबे को यह पूर्व पुरुषकार दिया गया है याद किसकी याद में दिया जाता है तो नेता जी सुवाशन्द वोस के याद में नेता जी Award दिया जाता है इन्हीं को 2021 का पद्म विभूसन भी दिया गया है यह भी आपको याद रखना है यह प्रस्टमी पूछा जाएगा क्योंकि 2021 के Award भी यहाँ पर पूछे जा रहे हैं व्य यह दिया गया रचना कौन से तुमडी के सब्द ठीक है एक एक प्रस्टन आपके लिए महतपून है 2021 की बारत करते हैं तो 2021 का जो हिंदी साहित अकैडमी पुरुषकार है वो दया प्रकास सिन्ना को उनकी उपन्यास समराठ असोक के लिए दिया गया था ठीक है तो 2022 का भी आपको बता दिया हिंदे साहित अकैडमी पुरुषकार और 2021 का भी हमने हिंदे साहित अकैडमी पुरुषकार बता दिया ठीक है ध्यान से सुनते हुए चलना एक दो बर इस वीडियो को और दिख लेना तो यह दो तीन नंबर आपके क्लियर हो जाएंगे ठीक है चलिए आगे बढ़ने से पहले आपको बता दे अगर आगे स्सी जीडी का एक्जाम में 80,000 वेकेंसी एक लाख वेकेंसी आने वाली हैं तो MP पुलिस के बाद में आप इस फ़र्म को भर सकते हैं आगे किसी भी आगे कोई भी अगर आपका एक्जाम है तो स्सी जीडी के लिए चच चेल में आपको जानकारी इस किताब में मिलने वाली है इस्टेडी गाइड के अलाबा इनकी स्सी जीडी की प्रैक्टिस बुक भी निकाली गई है तो स्टेडी गाइड से आप बहतरिन तयारी कर सकते हैं और प्रैक्टिस बुक से अपनी प्रैक्टिस जान सकते हैं इसमें GD में पक्की कर सकते हैं 80,000 वेकंसी SSC GD की और लगवक एक लाख वेकंसी CRPF की आने वाली हैं दोनों के लिए ये किताब महत्वपूर्ण है ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं अगला प्रशन है पद्म विभूसंड 2023 कितने व्यक्तियों को दिया गया है सबसे पहले मुलायम सिंग यादो को दिया गया है समाजवादी पार्टी के ये जो है समाजवादी पार्टी के संस्थापक है इनको दिया गया सरी निवास को दिया गया ये एक मात्र भारती मूल के अमेर्की है जिनने पद्म विभूसंड दिया गया है उसके बाद में T.S. किष्णा को दिया गया, ये करनाटा के पूरो मुख्यमंतरी है, इनको ये पुरुसकार दिया गया है, बाल किष्णे दोसी को दिया गया है, ये वास्तोकार है, इनको ये पुरुसकार दिया गया है, दिलीप महाल लोबिस, जिन्होंने O.R.S. की जो O.R. दे चुके हैं, ठीक है, 2023 में 6 लोगों को दिया गया ध्यान रखना है, आगे बढ़ता है, गोल्डन ग्लोब अवार्ड मूल गाने के लिए किसे दिया गया है, तो नाटू नाटू जो हमारा मूल गाना है भारत का, जो RRR मूवी है न, RRR मूवी, इसको जो है, गोल्डन ग्लो अवर्ड दिया गया है, तो ये दोनों आपको यादकना है, ये भारत के ऐसे मतलब की आपकी फिल्म और गाने है, जिनको जो है, ओसकर अवर्ड मिला है, ठीक है, चलिए आगे बढ़ लेते हैं, वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक जरू कर देना, टी मल्टिप्लाइ अवर्ड दिया गया है, तो अभी हाली में सत्यमंगलम टाइगर रिजर्ब को टी मल्टिप्लाइगर रिजर्ब को दिया गया है, और ये तमिलाडू का है, ये भी आपको यादकना है, आगे पूछा जा सकता है कि सत्यमंगलम टाइगर रिजर्ब कहाँ पर है, तमिलाडू तो जो बागों की जन संक्या है, टाइगर की जन संक्या है, इसको लगाता दुगनी करने के लिए T multiply by 2 award सत्यमंगलम Tiger Reserve को दिया गया है 2021 को किसका दिया गया था तो 2021 का पीली भी Tiger Reserve जो है उसको 2021 का T multiply by 2 award दिया गया था ठीक है आगे बढ़ते हैं 31 ब्यास सम्मान 2021 किसे दिया गया है याद रखना 2021 का यहां पर पूछा जा रहा है तो 31 ब्यास सम्मान 2021 अजगर वसाहत को दिया गया है उनका जो अपन्यास है महाबली के लिए ठीक है तो यह 31 है ध्यान रखना अभी हम 32 भी कराने वाले है लास्ट में जो अभी 2022 में लेटिस्ट जो दिया है वो हमने लास्ट में कवर किया ठीक है 31 याद रखना 2021 का अजगर वजाहत को 31 सरस्वती सम्मान 2021 किसे दिया है तो रामदरस मिस्र को उनकी रचना मैं तो यहां हूँ के लिए 31 सरस्वती सम्मान दिया गया है 2021 याद रखना दोनों को आपको याद रखना कनफूजन नहीं होना चाहिए 2021 में 31 दिया गया है और 2022 में 32 दिया गया 32 हम लाष्ट में आपको बताने वाल है फिलाल आप 2021 का 31 दिख लीजी अजगर वसाहत को दिया है और रामदरस मिसल को दिया गया है आगे बढ़ते हैं रामानुजन अवर्ड 2021 की से दिया है तो डाक्टर नीना गुपता को रामानुजन अवर्ड 2021 दिया गया है यह किस छेतर से सम्दित था तो यह गडित से सम्दित पुरुसकार है डाक्टर नीना गुपता को दिया गया है आगे बढ़ते हैं वर्ड जमॉन पदक 2022 की से दिया गया है MPPSC में पूछा जा चुका है तो दीपक धर को 2022 का वर्ड जमॉन पदक दिया गया है आपको याद रखना है ठीक है अगला है Grammy Award 2023 Grammy Award 2023 किसे मिला है तो रिकी केज को Grammy Award 2023 मिला है ठीक है Grammy Award संगीज से सम्दित पूरुसकार है तीसरी बार यह पुरुसकार भारती रिकी केज को दिया गया है तो लगातार यह तीसरी बार इनको पुरुसकार मिला है आपके लिए महत्पून है आगे पूछा जाएगा ठीक है कोई भी आपका एक्जाम हो चाहिए वो आपका SSC हो या आपका MPSI आने वाला है MP Police दुबारा आने वाली है तो सभी के लिए महत्पूर बीडियो है ठीक है Royal Gold Medal 2022 की से दिया है तो बालकिष्ण दोसी को दिया गया है Royal Gold Medal 2022 क्यों दिया गया है तो बालकिष्ण दोसी को 2018 में पहला प्रिजिकर पुरुसकार भी दिया गया था समंदित यहां पुरुसकार है आगे बढ़ते हैं बुकर पुरुसकार 2022 की बात कर रहे हैं लेटेश्ट बुकर पुरुसकार 2022 किसे दिया गया है तो सिहान करुना तिलका को दिया गया है यह आपके MP Police की एक्जाम में अभी परसों पूछा गया था कहां की निवासी है श्रीलंका की निवासी है सिहान करुना तिलका ठीक है अगला है अंतराष्टी बुकर पुरुसकार दो बुकर पुरुसकार होते हैं अंतराष्टी जो बुकर पुरुसकार 2022 का किसे मिला है तो गीतांजली स्री को दिया गया है रेत की समाधी इसका English में translation किस ने किया है डेजी रॉक्वेल ने English में translation किया है Tom of the Sand के नाम से ठीक है तो महत्पूर्ण है याद रखना आगे बढ़ते हैं अगला है प्रिजिकर अवार्ड 2022 किसे दिया गया है तो 2022 का जो प्रिजिकर अवार्ड है वो Francis Carey को दिया है ये latest वाला है ठीक है ना Francis Carey को अभी हाली में दिया गया है ठीक है भाई चलिए आगे बढ़ते हैं इसे वास्तुकला का नोबल पुरुसकार कहते हैं प्रिजिकर पुरुसकार को भारती कौन है बालकिष्ण दोसी और अभी लेटेस्ट में किसको दिया है तो लेटेस्ट में Francis Carey को दिया गया ठीक है अभी नित्री को ने तो अपड़ना बाल मुरली जो है वो 68 राष्टी फिल्म पुरुसकार में ये अभी नित्री है ध्यान रखना तीन राष्टी पुरुसकार आपके सामने आ रहे हैं तीन फिल्म पुरुसकार ठीक है तो ये आपका नेशनल वाला पुरुसकार जो है वो अगे बढ़ते हैं, यूनेसको सांती पुरुषकार 2022 किसे दिया गया है, तो एंजला मर्केल को यूनेसको सांती पुरुषकार 2022 दिया गया है, यह जर्मनी की पूर्व चांसलर है, ठीक है? आगे बढ़ते हैं, एक लाग से ज्यादा जनसंक्या में सबसे स्वच्छ सहर कौन स अगे बढ़ते हैं Wool QD से दिया है यह आपको याद रखना थिक कैं ऐगे बढ़ते है 2022 में दी जाती है लेटिस्ट वाला ठीक है आगे बढ़ते हैं Champion of the Earth Award 2022 कीसे दिया गया है तो पूरिमा देवी को Champion of the Earth Award 2022 दिया गया है और यह परियावरान के प्रत जागरुकता के लिए इनको दिया गया है इससे पहले Champion of the Earth Award माननी अपने प्रधान मंती नरेंदर मोदी जी को दिया गया था ठीक है 2021 वाला आगे बढ़ते हैं Film Personality of the Year 2022 कीसे दिया गया है लेटिस्ट है तो चिरंजीवी को दिया गया है गोवा के International Film Festival में इनको यह Award दिया गया था एक्टर है चिरंजीवी Film Personality of the Year दिया गया है ठीक है वाई चलिए आगे बढ़ते हैं ICFT युनेस्ट को गांधी पदक 2022 कीसे दिया गया है तो जो आपका गोवा में ICFT आयजित किया गया था International Film Festival इसमें युनेस्ट को गांधी पुरुसकार जो है वो फिल्म नरगेसी को दिया गया है 2022 की फिल्म है और यह इरान की फिल्म है यह आपको यादखना जब पेपर कटिन बनेगा तो यहां से प्रशने बनेगा ठीक है आगे बढ़ते हैं The Emerald of Peace पुरुसकार कीसे दिया गया है तो स्री स्री रवी संकर को The Emerald of Peace पुरुसकार दिया गया ठीक है यह पूछे जा चुका है आपके वनरचक में Miss Universe 2022 किसे दिया गया है तो R. Bonnie Gabriel यह USA की निवासी है इनको Miss Universe 2022 दिया गया है 2021 में किसे दिया था तो 2021 में भारत की हरनाज संदु को Miss Universe किताब दिया गया था यह किताब प्राप्त करने वाली यह तीसरी भारती है यह भी आपको याद रखना Miss Universe ठीक है 2021 वाला भी बता दिया क्योंकि भाई कोई भरोसा नहीं 2021 का पूछ रहे है 22 का पूछ रहे है तेज का भी पूछ ले रहे है चलिए तीनों को हम इसलिए कवर करा रहे है इंगलेंड के दौरा Lifetime Achievement of the Year का पूरुसकार किसे दिया गया है 2022 का तो डॉक्टर मन महान सिंग को Lifetime Achievement Award दिया गया है ठीक है इंगलेंड के दौरा बिटिश सरकार के दौरा यह हमारे पूरो प्रधान मंदरी है ICC अब यहाँ पर ICC की बात करते हैं ध्यान से पढ़ना ICC सर्व सेथ T20 पूरुस करिकेटर अप दा इयर किसे दिया गया है यह लिटेश्ट वाला है सूरी कुमार यादाव को दिया गया है यह आपके Forest Guard में पूछा गया था अब टेस्ट की बात करते हैं तो टेस्ट पूरुस करिकेटर अप दा इयर इंगलेंड के बेन श्टोक को दिया गया है वन डे पुरुस क्रिकेटर ओफ दा इयर बाबर आजम पाकिस्तान को दिया गया है ठीक है चलिए स्प्रिट ओप दा क्रिकेट अवर्ड आसिफ सेख को दिया गया है जो नेपाल के खिलाडी है ये आपके एक्जाम में पूछा जा सकता इस्टार मार्क कर लीजिए ठीक है भाई चलिए आगे बढ़ते हैं सुभास चंद्र बोस आपदा प्रवंधन पुरुसकार 2023 किसे दिया गया है लेटेस्ट है तो लुंग लेई फायर इस्टेशन को और ओडिसा राज को सुभास चं प्रीतम सिवाच को दिया गया है और ये होकी की खिलाड़ी है बीबीजी के दोरा ये तीनों आवार्ड आपको याद रखने है आगे बढ़ते हैं असम बहबाद 2022 किसे दिया गया तो डॉक्टर तपन सेकिया को असम बहबाद 2022 से समानित किया गया है मातरभूमी Book of the Year 2023 लेटेश्ट किसे दिया गया है? तो dr. पेगी मोहन को मातरभूमी Book of the Year 2023 से सम्मानित किया गया है. अगला देखिए, राजाराम मोहन राई अवर्ड 2023 यहां से लेटेस्ट स्टार्ट हो गया है? जो latest दिये गया है 2030 के वो start हो गया है तो राजा राम महुनराय अवर्ड 2030 की से दिया है पत्रकार AB के प्रसाद को राजा राम महुनराय पुरुसकार 2030 की से दिया गया है अगला है मारकोनी अवर्ड 2030 की से दिया है तो हरी बालकिष्टन को दिया गया है ये computer बैग्यानिक है और दूर संचार का नोबल पुरुषकार मारकोनी अवार्ड को कहा जाता है 2030 में डॉक्टर हरी बालकिष्टन को दिया गया है ठीक है आगे बढ़ते हैं फीफा में गोल्डन बॉल का अवार्ड की से दिया गया है लेटेस्ट तो लियोनेल मेस्ची को दिया गया है लेटेस्टम ठीक है प्रिजज़गर अवडड दो लेटेस्ट वाला जो है वो किसको दिया गया है एक तो हमने आपको उपर पता किया है वो 2012 वाला है और ये 2013 का देविड चिपर फिल्ड को दिया गया है तो आप एक बार देख ले ना 2022 का पुरुषकार डॉक्टर ग्यान चतरुवेदी को दिया गया है, पागल खाना इनके उपन्यास का नाम है, ये लिटिस्ट वाला है, 32 ब्यास सम्मान 2022 किसे दिया है, ध्यान देलेना भाई, डॉक्टर ग्यान चतरुवेदी को, ठीक है भाई, अब देखे, 32 सरस्वती सम्मा बता करके हम आपको आए है ठीक है चलिए Governor of the Year 2023 का अवर्ड किसे मिला है तो अभी अपने RBI के गवर्णर है सकती कांथदास इनको 2023 का Governor of the Year अवर्ड मिला है एबल पुरुसकार 2023 किसे दिया गया है लेटेस्ट है तो लुईस कैफरली को एबल पुरुसकार 2023 दिया गया है इसे गडित का नोबल पुरुसकार भी कहा जाता है ये भी प्रशन पूछा जा सकता एबल अवर्ड के बारे में ठीक है अगला है Knight of the Legion of Honor Award किसे दिया गया है तो किरन नादर और एन चंसेखर को Knight of the Legion of Honor Award से समानित किया गया है कनाड़ा का ये पुरुसकार है ठीक है आगे बल लेते हैं भाई फेमिना Miss India 2023 किसे दिया गया है तो फेमिना ध्यान रखना फेमिना Miss India 2023 नंदनी गुपता को दिया गया है संतो कबा मानावतावादी पुरुसकार से किसे समानित किया गया है तो ये सोनम वांग चुक है इनको संतो कबा मानावतावादी पुरुसकार से समानित किया गया है और ये एक परियावरण विद्य है ठीक है आगे बढ़ लेते हैं लता दीनानात मंगेसकर पुछा गया था, 12-13 अगस्त में, आसा बुसले को लता दीनानात मंगेसकर अवाड दो हजार तेश दिया गया है, इससे पहले 2022 का किसे दिया था, तो माने नहीं अपने प्रधान मंति नरेंद मोदी को 2022 का दिया था, ठीक है, अब देखे, फिल्म आवड दिया है, तो गंगुबाई काठिया वारी को सर्वसेष्ट फिल्म का आवड दिया गया है, फिल्म फेयर में ध्यान रखना ठीक है, फेयर से याद कलो, फेयर में गंगुबाई काठिया वारी, ठीक है, फेयर अनलवली का आवड जो है, प्रिचार करती है, आलिया भ प्रेम चौपडा को lifetime award दिया गया है lifetime achievement का ठीक है भाई उम्मीद करते हैं दोनों में confusion बिल्कुल भी नहीं होगा आपको आगे बढ़ते हैं पुलिजर पुरुस्कार 2023 लेटिस्ट वाला किसको दिया है तो यह आपका New York Times को दिया गया है पुलिजर पुरुस्कार किस से समदित है तो पत्र कारता से समदित है यह प्रष्ट मी पूछा जा चुका है आपके forest guard में ठीक है तो महतरपुन है आपके लिए अगला है डॉक्टर भीम राव अम्बेटकर पुरुसकार 2030 की से मिला है तो याद अखना यह बहुत महतरपुन पुरुसकार है उत्तर प्रदेश के मुख्य मंतरी योगी आदित तनात को 2023 का डॉक्टर भीम राव अम्बेटकर पुरुसकार दिया गया है यह उत्तर प्रदेश की राजधानी क्या है यह आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बत तीन आपके पुरुसकार हो गया एक तो 68 नेशनल हो गया ठीक है उसमें सूर्या अजय देवगन एक आपका 68 फिल्म फेयर हो गया जिसमें राजकुमार राओ और यह आपका आईफा अवर्ड 2023 है इसमें रितिक रोसन को सर्वसेष्ट एक्टर का पुरुसकार मिला है पूर इसक्रष्ट उपलब्धी के लिए lifetime achievement के से दिया है तो इसमें कमल हसन को दिया गया है आईफा में जहां डखना भाई confusion नहीं होना चाहिए ठीक है 57 वा ग्यानपीट पुरुसकार की से दिया गया है तो दामुदन मौजा को लेटिस्ट में जो ग्यानपीट पुरुसकार दि 57 नंबर का वो दामुदन मौजा को दिया गया है उमीद करते हैं वीडियो भाई आपको पसंद आ गया होगा एक भी आपका प्रस्ण यहां से बाहर नहीं जाने वाला है सारे प्रस्ण अवार्ड के इसी में से आएंगे दो बार तीन बार इस वीडियो को देख लीजी आप आपका सारा कन्फीजन क्लियर हो जाएगा यह हमारा टेलिग्राम चैनल है लिंक दिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है यहां पर आपको इसकी पीडिएफ 24 गंटे बाद मिल जाएगी 24 गंटे से पहले कोई वहां पर पीडिएफ पीडिएफ मचल लाना नहीं मिलेगी 24 जंटे बाद सक्सेच जंचन टेलिग्राम पर मिल जाएगी यह हमारा discuss group का चैनल है सक्सेच जंचन लाइब इसकी भी इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है नहीं इसकी लिंक से नहीं खुल रहा है तो आप इसे जो है सर्च करके भी खोल सकते हैं अपने टे अधित पतल सर की बुक, अधित रंजन सर की बुक, सब आपको PDF में आपको यहाँ पर मिल जाएगी, आपको फ्री में डाउनलोड कर लेना है, इसके अलावा पटवारी, आपकारी, वंडचक, तीनों के पेपर एक साथ में इसी ग्रूप में आपको मिल जाएगे, फ्री में ड करके आए हैं, और आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ना, क्योंकि लगातार एक्जाम एलसिस हम कराते रहेंगे, और जब तक आपका MP पूलिस का एक्जाम पूरा नहीं हो जाता, तब तक एक एक जानकारी हम आपको देने वाले हैं, कब आपका रणिंग के लिए हाई वज़े समापत होगा, साड़े तिन चार वज़े से पहले पहले आपको एक्जाम एलसिस की डीटेल वीडियो मिल जाएगी, ठीक है, बागी कल वाली तीनो सिफ्ट की डीटेल वीडियो हमने अप्लोड कर दी है, जा करके आप देख सकते हैं, तो मिलते हैं एक्जाम ए निवाद